नमस्कार दोस्तो दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल A2Z रिफारिंग में दोस्तो आज हमारे पास एक सेमसंग का 32 इंच LCD टीवी है और उसमें प्रोब्लम क्या देख सकते हैं ये ब्लेक और वाट का प्रोब्लम है तो दोस्तो आज के वीडियो में ये जो ब्लेक और प्रोब्लम है इसको मैं आपको ठीक करके दिखाने वाला हूँ तो दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि ये आप हमारे चैनल पे नहे हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कर ले और बगल में जो बेल क आइकन दिख रहा है उसे प्रेस कर और नोटिफिकेशन को भी आउन कर ले ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुचे सबसे पहले और दोस्तो यदि हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिए हैं तो बहुत बहुत धनिवाद तो आपका समय को वेस्ट किये भीना चलिए वीडियो को शुरूब तो दोस्तो सबसे पहले तो टीवी का सेटिंग में जाते हैं और सेटिंग में जाने के बाद में और यहां पर यह जो इनपूट वाला उप्सन है इसमें जाना है तो चलिए इनपूट में आने के बाद में देख सकते हैं कि इधार आना है तो इसमें source में इंटर करना है और source में इंटर करने के बाद में देख सकते हैं कि यह जो हमारा TV चल रहा है यह component mode बेठी गए और यह हमारा TV mode है TV mode में करने से क्या होगा कि picture नहीं आएगा RF mode में चला जाता है और यह जो हमारा AV mode है यह भी highlight नहीं ठीक है तो जब यह AV mode highlight होगा तभी हमारा color जो है इसमें चलेगा component mode में जो होता है वो black and white picture आता है तो चलिए एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि AV mode में देख सकते हैं कर रहे है तो हमारा TV mode में आ जा रहा है AV mode में नहीं हो रहा है तो हमें सबसे पहले तो AV mode करना है तो AV mode के लिए देखते हैं तो दोस्तों यह जो problem है यह hardware है ठीक है यह setting से problem नहीं है वीडियो को मैंने skip करके जो इसका सारा setting को मैं चेक कर लिया setting से यह problem नहीं है तो इसका hardware में क्या करना है तो अभी मैं live दिखा रहा हूँ कोई वीडियो को cutting setting नहीं कर रहा हूँ नहीं कोई fake वीडियो बना रहा हूँ तो इस तरह का problem मैं और भी TV में ठीक कर चुका हूँ इसके लिए मुझे पता है और मैं आपका समय को जैदा वेश्ट नहीं करना चाहता हूँ तो यह motherboard हमारा खुल चुका है तो motherboard को खलने के बाद में देख सकते हैं यह हमारा EV socket है यह component socket है ठीक है तो हमें क्या करना होगा यहां बारी-बारी से check करना होगा कि हमारा यह जो दोनों pin है आपस में यह दोनों sort होना जाई यह दोनों sort होना जाई यह दोनों sort होना जाई ठीक है तो जो component mode का जो pin होता है वो sort है कि नहीं यह हमें check करना है मैं वीडियो को थोड़ा zoom कर रहा हूँ तो हमें component वाला socket को देखना है तो component वाला socket में देख सकते हैं यहां पर continuity नहीं मिल रहा है ठीक है तो यहां पर continuity मिलना चाहिए यानि कि यह sort रहता है तो यह हमारा अंदर से यह socket लगता है खराब हो चुगा होगा तो यहां पर कोई continuity नहीं मिल रहा है इस तरह से beep देना चाहिए तो चलिए यहां पर एक jumper लगा लेते हैं के और जमफर लगाने का बाद में देखते हैं क्या होता है प्राओ प्राइब posição ता समयन गुए लो एकार में पुए टो वो रखंग बुए करें हुए कि अ हुए झार ऑटो भार शोम गषिए कि अधर रशे गार हुए किया झार भार अुए है जहसे कि और पéo यह दो जरस घजन आई किर्ग ब coated समय केरिव जहूं रहर किर्दों Brett ट क्लान यद़ जो भुदन हो लाओगो जह समय युरैंगों समय को खेंगक तो अभी मैं इसमें लाइन दे चुका हूँ और लाइन देने के बाद में अभी हम अपना सेटिंग में जाते हैं और सेटिंग में जाने के बाद में इन्पूट सेटिंग में जाना है और अब जो source में आ चुके हैं तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि source में जाने के बाद में जो हमारा AB वाला option है यह अभी highlight हो चुका है पहले highlight नहीं था अभी component देख सकते हैं highlight नहीं है उसमें AB highlight नहीं था component highlight था ठीक है तो अभी हम A B में जाते हैं और अभी A B में इंटर करते हैं तो देख सकते हैं पिक्चर हमारा प्रोपर क्लीन चल रहा है और कलर भी आ चुका है एकदम नेचूरल कलर तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और दोस्तों जानकारी अच्छी लगे होगी तो फ्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें सेर करें हमारे चैनल पे नहे हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धनिवाद